हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी arbi ki katli की रेसिपी। आप एक बार इस तरह से अरबी बनाकर देखिएगा, सब उंगली चाटते रह जाएंगे और आप हर बार इसी तरह से अरबी की सब्ज़ी बनाएंगे। एकदम sukhi sabji आप लंच बॉक्स में पैक करके दें या फिर डिनर में बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चे बड़े सबको पसंद आएगी और आप ट्राई ज़रूर करिएगा इसको। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने आधा किलो अरबी लिया है। अरबी को छील कर हमने धोकर अच्छे से और पीसेस में काट लिया है। तीन हरी मिर्ची काट ली है मैंने, एक चम्मच Chilli flakes लिया है मैंने, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच अजवाइन और हम आधा चम्मच हींग डालेंगे। तो तेल लगाकर हाथ पर अच्छे से तब आप अरबी को छीलें और इसे धोकर काट लें। एक बड़ा चम्मच मैंने कुकर में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो मैंने सरसों का तेल लिया है, आप रिफाइंड Oil खाते हो तो आप वो डाल दें। जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें हमने जीरा डाल दिया है, अजवाइन डाल देंगे। थोड़ा जल्दी जल्दी डालें, नहीं तो ये जल जाएगा जीरा और अजवाइन। फिर हमने इसमें आधा चम्मच हींग डाल दिया है। हींग ज़रूर डालें क्योंकि अरबी बादी होती है, पेट में दर्द नहीं करेगी हींग डालेंगे तो आप। फिर हमने इसमें हरी मिर्च कटी हुई डाल दी है। एक मिनट तक हम इसको थोड़ा सा फ्राई होने देंगे और इसे आप चला दें अच्छे से। उसके बाद में हम इसमें अरबी ऐड करेंगे और अरबी को भी हम इसमें एक दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो आप इस तरह से बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत जल्दी बन जाएगी arbi ki sabji. फिर इसके बाद हम इसे थोड़ी देर फ्राई करने के बाद में हम इसे आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे। तो हल्दी से इसका थोड़ा येलो कलर लगेगा और वो बहुत ही अच्छा लगता है सब्जी में। फिर इसमें मैंने आधा चम्मच से कम नमक डाला है। तो नमक थोड़ा कम डालें क्योंकि sukhi sabji में अगर नमक ज़्यादा हो जाता है तो वो अच्छा नहीं लगता है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालें। फिर इसमें मैंने एक चम्मच जो Chilli flakes रखा था वो डाल दिया है। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे हम इसमें और सभी चीज़ों को हम मिक्स करते रहेंगे। अगर Chilli flakes आपके पास नहीं है तो जो मोटी मिर्ची होती है, बड़ी मिर्ची होती है, उसको आप दरदरा पीस लें मिक्सी में, फिर वो डाल दें आप इसमें। तो देखिए कितनी बढ़िया लग रही है देखने में। तो दो तीन मिनट तक हम इसको इसी तरह से भुनने देंगे। फिर उसके बाद हम इसमें करीब आधा ग्लास पानी डालेंगे। तो इसमें हम तीन सीटी लगाएंगे। जब पानी में बॉईल आ जाएगा तो कुकर का ढक्कन हम बंद कर देंगे और तीन सीटी आने का वेट करेंगे। तीन सीटी के बाद हम थोड़ा इसे गैस को बंद करके और इसे दम पर रहने देंगे। उसके बाद में मैंने कुकर खोल कर देखा था तो ये थोड़ा सा इसमें पानी है। अगर आप इसी तरह से रहने देना चाहते हैं तो इसको थोड़ा सा पका के फिर थोड़ा ग्रेवी वाला रहने दें, लेकिन मुझे एकदम ड्राई रखना था इस सब्ज़ी को, तो मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और इसे हम थोड़ी देर पकाएंगे तो पाँच मिनट में ये सूख जाएगी। और अरबी चेक कर लें, अगर कच्ची हो तो आप इसमें एक दो सीटी और लगा दें। तो ये एकदम गल गई है अरबी। तो आप भी इतने बड़े पीसेस ही काटे अरबी के, तो बहुत ज़्यादा ये एकदम मैश भी नहीं होगा और कच्ची भी नहीं रहेंगी। तो आप इक्वल साइज़ की अरबी काटें।
तीन सीटी पे ये अच्छे से गल गई थी। तो ये देखने में इतनी टेस्टी है कि आप इसे बनाए बिना रह ही नहीं पाएंगे। आप एक बार ज़रूर बनाएंगे इसे। तो मैंने इसे अब सर्व कर लिया है। तो ये सूख गई है सब्ज़ी और आप चाहें तो इसमें थोड़ा ग्रेवी रख सकते हैं। और एकदम sukhi sabji बनकर तैयार हुई है। आप बच्चों को, बड़ों को लंच बॉक्स में पैक करके दें, लंच में खाएं या फिर डिनर में खाएं, रोटी के साथ खाएं, बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो आप ट्राई ज़रूर करिएगा मेरी इस रेसिपी को। झटपट बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही कम मसालों के साथ में। तो लंच में बनाने में भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। सुबह में आप पाँच मिनट में इसे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको मेरी ये arbi ki katli की रेसिपी। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।